हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो आज हम यहाँ पे बात करने वाले etf से रिलेटेड एक स्ट्रेटजी का, ठीक है, जो etf की आपकी स्ट्रेटजी रहेगी। अब ये जो स्ट्रेटजी है किस etf में काम करेगी वो मैं आपको यहाँ पे नाम के साथ बताने वाला हूँ। और ये जो ट्रेडिंग है वो हम यहाँ पे करेंगे मंथली बेसिस पे, यानी हम बीच बीच में हमें जहाँ पे भी ट्रेडिंग मिलेगी और हमें मंथली हमारा जो टारगेट रहेगा केवल फाइव परसेंट का हम टारगेट लेके यहाँ पे चलेंगे। सो फाइव परसेंट अगर हम मंथली अचीव करते हैं तो आपके अगर हम बारह महीने की बात करें, अगर हमने ट्वेल्व मंथ मंथ तक अगर इस स्ट्रेटेजी को यहाँ पे रन किया सो हमें यहाँ पे सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे सालाना निकल के आता है, ठीक है। सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट आपका निकलता है पर ईयरली, ठीक है, वाई ऑन वाई। अब अगर हम यहाँ पे देख लेते हैं कि अगर हमें छह महीने ट्रेड नहीं भी मिलता है, देखिए मार्केट की कंडीशन कभी ऊपर होती कभी नीचे होती है, सेटअप्स मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ, तो भी आपका थर्टी परसेंट का तो इजीली यहाँ पे आपका वाई ऑन वाई निकल सकता है, जिसके अंदर कुछ भी आपको ऐसा हार्ड एंड फास्ट ऐसा कोई भी यहाँ पे प्रोसेस नहीं है, बिल्कुल सिंपल वे में ये स्ट्रेटजी जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो थर्टी परसेंट भी बहुत होता है। देखिए नहीं आपको ये स्टॉक्स में निकालना भी बहुत मुश्किल होता है। उसके साथ में अगर हम आपको यहाँ पे देखें तो फिक्स डिपॉजिट में आपको नहीं मिलता है, साथ में आप गोल्ड में देख लीजिए, कहीं पे भी आपको thirty percent Y on Y निकालना बहुत ही मुश्किल होता है। जबकि etf के अंदर हम सेफली इस चीज को कन्वर्ट कर सकते हैं और इसके अंदर हमें जो काम करना है वो काम करना है पंद्रह मिनट के चार्ट पे, ठीक है। तो अभी आप इस वीडियो को पूरा यहाँ पे एंड तक देखें और फिर आप यहाँ पे इस स्ट्रेटेजी को देख सकते हैं, कैसे आपको यूज करना है, कैसे एंट्री करना है, कैसे एग्जिट करना है, कितना हमें टारगेट लेना है, कितना हमें स्टॉप लॉस रखना है, सब कुछ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। चलिए तो अभी हम स्ट्रेटेजी को करते हैं स्टार्ट। अब देखिए स्ट्रेटेजी बताने से पहले एक चीज और यहाँ पे कंफर्म कर लूँ, ये स्ट्रेटेजी वही लोग यूज करें जो मार्केट के बारे में जानते हो, यानी कि जिनको बाई ऑर्डर लगाना आता हो, सेल ऑर्डर लगाना आता हो, जिनको थोड़ा सा चार्ट को रीड करना आता हो, ठीक है। जो बिल्कुल बिगनर है, आई होपनर के बिल्कुल बिगनर से, वो इस स्ट्रेटेजी को अभी यूज ना करें, थोड़ा सा बैक टेस्टिंग करें, पहले आप चीजों को सीख ले, उसके बाद आप इस स्ट्रेटेजी को यूज करें, ठीक है। और जिनको ये बाई सेल करना आता है, चार्ट को रीड करना आता है, फिर आपको कहाँ पे कैसे आपको एंट्री करना है, एग्जिट करना है, जो मैं आपको समझा रहा हूँ, अगर आपको समझ में आता है तो ही आपको इस चीज के पे काम करना है, ठीक है। चलिए तो अभी हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं स्ट्रेटेजी को। अब स्ट्रेटेजी को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कौन सी स्ट्रेटेजी कौन से etf में काम करना है। तो आपको यहाँ पे जो etf लगाना है वो है आपका cpse, ठीक है, cpse ये नाम आप सर्च करिएगा अपने जो भी आपका यहाँ पे ट्रेडिंग का जो आपका एप्लीकेशन होता है, जैसे कि आपका जीरोधा हो गया, फिर आपका यहाँ पे अपस्टॉक हो गया, जो भी आपका ट्रेडिंग का है वहां पे cpse टाइप करना। cpse के आप etf के अंदर आपको ये काम करना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको पंद्रह मिनट का चार्ट लगाना, आपको क्या करना है, पंद्रह मिनट का चार्ट, ठीक है। तो चलिए अभी हम यहाँ पे ये इंडेक्स आपके सामने लगा रखा है और हम इसके ऊपर पंद्रह मिनट के चार्ट पे आते हैं। अभी हम एक महीने का यहाँ पे बैक टेस्टिंग करके आपको मैं बताऊंगा, फिर आपको यहाँ पे कम से कम एक साल का बैक टेस्टिंग आपको खुद से भी करना है। जब आपको एक्यूरेसी मिले, आपको लगे हाँ ये स्ट्रेटेजी मेरे लिए काम करती है, तो ही आपको काम करना है।
बाकी एक, मैं ऑलरेडी इसको यूज करते आ रहा हूँ, सो इसमें मुझे इजीली इतना अचीव हो जाता है, ठीक है। चलिए, तो अभी अगर इसमें आपका प्रोसेस क्या है, सबसे पहले आपको एक इंडिकेटर का यूज करना पड़ेगा। तो हमें इंडिकेटर सेक्शन में जाना और ये इंडिकेटर आपको ट्रेडिंग व्यू में ही मिलेगा, तो ट्रेडिंग व्यू का ही यूज करना आपको इंडिकेटर के लिए। सो यहाँ पे हम cpse का इंडेक्स देख रहे हैं और हमें खरीदना है cpse का etf, ठीक है। याद रखिए यहाँ पे हम इंडेक्स देख रहे हैं और हमें खरीदना है etf, ठीक है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी हमें इंडेक्स को यहाँ पे, सॉरी हमें एक इंडिकेटर यहाँ पे सर्च करना है, उसका नाम है स्टोकास्टिक। अब स्टोकास्टिक्स को आपको यहाँ पे सर्च करोगे और स्टोकास्टिक्स आपके सामने आ जाएगा और ये चार्ट पे कुछ ऐसा आपको लगते हुए दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको उसके सेटिंग्स में आना है और सेटिंग्स को यहाँ पे चेंज करना है। जो मिडल आपको सेटिंग दिख रहा है उसको फाइव कर देना है, ठीक है। बाकी सब कुछ आपका सेम रखना है और उसको ओके कर देना है। हमें यहाँ पे बाकी कुछ नहीं करना है, इतना नॉर्मल सा सेटिंग करना है। इसलिए मैंने बोला जो लोग बिगनर्स हैं उनको इंडिकेटर के बारे में पता नहीं है, कुछ समझ में नहीं आता है, वो लोग ये चीज ना करें, ठीक है। चलिए, अभी यहाँ पे ये इंडिकेटर लग चुका है, पंद्रह मिनट का चार्ट लग चुका है। अब हमें यहाँ पे इंडेक्स पे हम देख रहे हैं, अभी हम किस पे देख रहे हैं, इंडेक्स पे देख रहे हैं, और आपको बाय करना है cpse के etf में, ठीक है। यहाँ पे हम एंट्री का देखेंगे और एंट्री करेंगे हम etf के अंदर, ठीक है। चलिए, सो अभी हमने ये यहाँ पे एक लगा लिया। अभी हम यहाँ पे पहले से देखना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जून मंथ, जून मंथ आपका नीचे यहाँ पे देख लीजिए, जून मंथ स्टार्ट होता है ये जगह से, ठीक है। यहाँ पे आपका जून स्टार्ट होता है। अब यहाँ पे हमारा क्राइटेरिया क्या रहेगा, यहाँ पे आपको दो लाइन दिखाई दे रही होगी, देखिए नीचे की तरफ आपको दो लाइन दिखाई दे रही होगी। तो जब भी ये दो लाइन ट्वेंटी के नीचे, देखिए आपको यहाँ पे नोट करना है, ट्वेंटी की लाइन कौन सी है, ये वाली आपकी ट्वेंटी की लाइन है, ठीक है। ये आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये आपकी ट्वेंटी की लाइन है। ये ट्वेंटी की लाइन के नीचे जब भी क्रॉस कर रहा है, देखिए ये जब क्रॉस करेगा, क्रॉस के टाइम पे हमारे यहाँ पे एक एंट्री का क्राइटेरिया डिसाइड होगा। अगर इसके ऊपर से ही निकल जा रहा है, मान लीजिए इसके ऊपर से देखिए यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं, यहाँ पे आप गौर कीजिए, इसके ऊपर ट्वेंटी के ऊपर क्रॉस कर रहा है तो हमें नहीं लेना है, हमें चाहिए ट्वेंटी के नीचे की तरफ क्रॉस होना चाहिए, ठीक है। तो सिंपल इतना याद रखिएगा, ट्वेंटी के नीचे हमें क्रॉस चाहिए। तो चलिए ये तो हो गया ट्वेंटी के नीचे क्रॉस देखना है और वहां पे हमारा एंट्री बनेगा। अब हमें स्टॉप लॉस और टारगेट कितना रखना है, तो हमें दो परसेंट का स्टॉप लॉस और दो परसेंट का टारगेट रखना है। अगर आपका जाएगा तो टू परसेंट जाएगा, आएगा तो टू परसेंट आएगा। सो अगर हम यहाँ पे जून मंथ से देखें तो जून मंथ से अगर हम देखें तो हमें ये एंट्री मिली थी लगभग चार तारीख को समथिंग बारह बज के पंद्रह, बारह बज के तीस मिनट के आजू बाजू हमें ये एंट्री मिली थी, ठीक है। जहां पे ये देखिए ट्वेंटी के नीचे क्रॉस कर रहा है, आप नीचे नोट करिए ट्वेंटी के नीचे यहाँ पे क्रॉस कर रहा है, ठीक है। ये आप देख लीजिए ट्वेंटी के नीचे यहाँ पे क्रॉस कर रहा है और यहाँ पे हमने एंट्री का क्राइटेरिया बनाया और यहाँ पे जब एंट्री किया तो आप यहाँ पे परसेंटेज देख पा लीजिए, दो परसेंट नीचे स्टॉप लॉस है, दो परसेंट ऊपर प्रॉफिट है। तो यहाँ पे इजीली फर्स्ट प्रॉफिट हमें यहाँ पे अचीव हो गया। आप यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे प्रॉफिट आपको अचीव हो गया। तो पहला आपका दो परसेंट यहाँ पे निकल चुका है जिसमें आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ है।
फिर हम दोबारा फिर यहाँ से निकले और चार तारीख को हमें कोई भी Trade नहीं मिला। अब पांच तारीख को हमें Trade लगभग देखते हैं तो पांच तारीख को ये Trade मिला। पांच तारीख को जो Trade मिला है जिसमें आप यहाँ पे नीचे की तरफ देख पा रहे हो कि आपका जो क्रॉस किया है वो आपका किया है, यहाँ पे देख लीजिए, ये आपका ट्वेंटी के नीचे क्रॉस किया है, ट्वेंटी की लाइन और नीचे क्रॉस हो रहा है, ठीक है। सो ट्वेंटी के लाइन के नीचे क्रॉस हो रहा है, तो यहाँ पे मैं कर्सर वापस लेकर आता हूँ तो देखिए two percent and two percent, two percent stop loss, two percent target, और यहाँ पे आपका अच्छी तरीके से अचीव हो गया, फिर से टू परसेंट मिल गया। अभी हम वेट करेंगे, फिर छह तारीख को कोई Trade नहीं मिलेगा, सात तारीख को कोई भी Trade नहीं है, फिर आठ तारीख, नौ तारीख, दस तारीख आपका कोई भी Trade नहीं है, और सीधा आपका Trade कब आएगा, ये आएगा सीधा सीधा आपका लगभग चौदह तारीख को, सॉरी ये आपका दस तारीख को Trade है। दस तारीख के Trade के अंदर भी आप यहाँ पे देख लीजिए, इजीली आपको यहाँ पे, यहाँ पे नीचे ट्वेंटी के नीचे क्रॉस किया, पहले आप ट्वेंटी कंफर्म कर लीजिए, ट्वेंटी के नीचे क्रॉस किया, आपको ट्वेंटी के नीचे क्रॉस किया है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एंट्री किया हमने, ऊपर देख लीजिए यहाँ पे टू परसेंट, टू परसेंट, तो हमें यहाँ पे भी प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। एसएल अभी तक हमारा कहीं पे भी हिट नहीं हुआ है। फिर आपको ट्वेंटी के नीचे का क्राइटेरिया ही देख के चलना है, यहाँ पे भी ट्वेंटी के ऊपर है, ट्वेंटी के नीचे कंफर्मली आपको देख, देख, देखना पड़ेगा। सो अभी तक यहाँ पे आप देख लीजिए कहीं पे भी नहीं हुआ। अब जाके यहाँ पे फिर से अभी हम थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं, बीस तारीख का टाइम है, ठीक है। बीस तारीख को इसने ट्वेंटी के नीचे क्रॉस किया और बीस तारीख को ही हमने यहाँ पे एंट्री ली, तो फिर से हमने यहाँ पे टू परसेंट इजी तरीके से अचीव हो गया। ये आप देख लीजिए टू परसेंट इजी तरीके से हमें यहाँ पे अचीव हो गया। सो टोटली एक महीने में हमें Trade कितने मिले, अब हम Trade को काउंटिंग करते हैं कि एक महीने में हमें Trade कितने मिले। सो यहाँ पे जो बॉक्स बन रहे हैं वो बॉक्स आप गिनते रहिए, ठीक है। सो फर्स्ट Trade आपका ये रहा, सेकंड Trade, ये आपका थर्ड Trade, ये आपका फोर्थ Trade, आपको मिले यहाँ पे चार Trade, ठीक है। चलिए चार Trade ये मिल गए और टोटली आपका जून महीने का खत्म हो गया, यानी जून महीने के अंदर हमने Trade लिए चार। अब एक Trade में हमें मिला है दो परसेंट, तो चार Trade में आपका कितना हो गया, आठ परसेंट, ठीक है। अब आपका जो भी यहाँ पे आठ परसेंट में से आपका जो भी कटता है, देखिए यहाँ पे आपके कुछ चार्जेस कटते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, तो हम उन सबको इग्नोर करते हैं। हमें केवल फाइव परसेंट चाहिए, तो हमें यहाँ पे फाइव परसेंट अचीव हो गया है, ठीक है। सो ये आपका इजी तरीके से काम हो जाता है, जिसमें आपको कुछ भी ज्यादा देखना नहीं है, कुछ भी ज्यादा ये करना नहीं है। पर ये चीज का आप अवश्य ध्यान रखें कि पहले आप इस चीज को बैक टेस्टिंग कर लीजिए, चेक कर लीजिए और फिर जाके इसके ऊपर आप काम करिएगा। बाकी पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया कैसे इंडिकेटर लगाना है, ट्वेंटी के नीचे आपका क्रॉस करना है। नहीं समझ में आया तो वीडियो दो बार देख लीजिए, चार बार देख लीजिए। बिल्कुल सिंपल स्ट्रेटजी है, जब आता है तो काम करना है, नहीं आता तो नहीं करना है। सिंपली फाइव परसेंट हमें मंथली अचीव करना है, तो ईयरली हमारा लगभग सिक्सटी परसेंट होगा। अब मान लीजिए किसी महीने हमें दो ही Trade मिले, तो हमें दो Trade के हिसाब से मान लीजिए यहाँ पे कम हो रहा है, तो हम यहाँ पे सिक्सटी परसेंट सालाना नहीं पकड़ रहे, हम सालाना थर्टी परसेंट ही पकड़ रहे हैं। देख लीजिए थर्टी परसेंट भी कम नहीं होता है, जबकि fifty sixty percent, fifty percent, forty percent ऐसा भी आप इजीली अचीव कर पाओगे। तो सिंपल स्ट्रेटजी, सिंपल कुछ भी यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बट आपको थोड़ा सा ये सब चीजों के बारे में नॉलेज होना चाहिए, इंडिकेटर के बारे में, चार्ट्स के बारे में, कैसे बाई करना है, कैसे एंट्री करना है, कैसे आपको जीटीटी ऑर्डर लगाना है, क्योंकि इसमें आपको टारगेट का भी ऑर्डर लगाना पड़ेगा।
कि दो परसेंट के ऊपर आते ही आपका सीधा आपका टारगेट अचीव हो जाना चाहिए, ऑटोमेटिक Trade आपका स्क्वायर अप हो जाना चाहिए। तो जीटीटी ऑर्डर कैसे लगाते हैं वो सब आप लोग पहले चेक कर लीजिएगा, उसके बाद जाके ये स्ट्रेटेजी यूज करिएगा। साथ में आप बैक टेस्टिंग करिए, मैं बोल रहा हूँ एक साल का आप बैक टेस्टिंग करिए, फिर आपकी जो एक्यूरेसी आए उसके ऊपर जाके आपको इसको काम करना है। देखिए मैं तो खुद से कर रहा हूँ, सो मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा एक्यूरेसी है, बट जब तक आप खुद से नहीं देखेंगे, खुद से नहीं समझेंगे, तब तक आप किसी भी चीज पे ट्रस्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सो आपको पहले देखना है और फिर आपको यहाँ पे डिसीजन लेना है। अब देखिए अगर आपको ये स्ट्रेटजी अच्छी लगी हो, ठीक है, आपको कुछ समझ में आया हो, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।